इस वेल्कम तो माई चैनल फ्रेंड्स आजम सीखेंगे बहुत ही खुबसूरत और प्यारा सार डिजाइन पैटर्न केवले सीख स्रों की डिजाइन है फ्रेंड्स तो चलिए डिजाइन पैटर्न हम और आप बनाते हैं इसे जैन स्वेटर लेडी स्वेटर किसी भी प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं और यह दिजाइन जो है इजली बन करके तयार हो जाता है तो फ्रेंड्स से दिजाइन सीखने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं मेरे चैनल को सस्क्राइब कीजिएगा अगल में बेल आइकन क कि घंटे उसे प्रेस करना न भूलेगा जिससे कि हमारा नेश्ट वीडियो आपको तुरंत प्राप्थ हो सके तो फ्रेंड्स आप कोई भी बार्डर बना लेजिएगा बार्डर बनाने के बाद आप देखिए फर्स्ट रोको स्टार्ट करेंगे फर्स्ट फंदा स्लिप कर दागा पीछे अब देखिए वान टू थ्री फोर फाइब सिक्स सेवन एट नाइन टैन एलेवन ट्वेल तो यह हमने ट्वेल फंदे जो है सीधा बोना धागा आगे किया एट फंदे उल्टा बोनेंगे वान टू थ्री फोर फाइब सिक्स सेवन एट धागा पीछे साइट का एड़िष्ट इसे सिधा बोनेंगे तो फ्रेंट देखिए हमने आपको यह डिजाइन का फंदे लेना भूल गये थे बताना तो यह 20 प्लस 20 के मल्टिपल बनेगा प्लस 10 फंदे आप लेंगे तो आपका यह डिजाइ 30 फंदे लिए हुए 30 फंदे तो देखिए यह सेकन्ड रो है बैक साइड यह पूरी सलाई आपको ऐसे उल्टा उल्टा सबनना है देखिए इस तरीके से यह he ऊटाकर ऑमनेगे तो इस तरीके से आप पूरी रो को कम्प्लीट करें इत देखिए सेकेंड रो कंप्लीट हो गया अब हमारा ये थर्ड रो है राइड साइड इसको अब ध्यान से देखिएगा देखिए ये फर्स्ट फंदा हम स्लिप करेंगे धागा आगे करके एट फंदा मुल्टा बुनेंगे फाइब देखिए धागा पीछे अब यहां पर हमें एट फंदे ट्फिस्ट करना है फोर फंदे फ्रंट साइड से इधर ले जाएंगे फोर फंदे देखिए बाइक साइड से, वान, देखिए, वान, टू, थ्री, और ये फोर, फोर फंदे हमने बाइक साइड से लिया, और फ्रंट से देखिए, हम स्लिप करके ऐसे फ्रंट से हम, हम इसे लेट स्लाइब ले लेंगे, और फिर देखिए, इन फोर फंदों को हम ऐ से ले लेंगे सलाई में तो देखिए हम इसे बुन लेते हैं देखिए वान टू थ्री फॉर फाइफ सेख्स सेवन एट और ये नाइन टैन लेवन धागा आगे फोर एट फंदा उल्टा वन साइड काई देखिए तो ये हमारा देखिए तो फ्रेंट देखिए ये रोब फोर है फ़र्श फंदा स्लिप करके और पूरी सलाई को हमें उल्टा उल्टा वुन लेना है इस तरीके से तो इस तरीके से आप पूरा कम्प्लीट करें तो फ्रेंट सी हमारा फिप्त रो है राइड साइड देखिए फ़र्श फंदा स्लिप देखिए दागा पीछी ले जाएंगे फोर फंदा सीधा बनेंगे वान टू थ्री फोर देखिए दो तरीके से आप ट्विस्ट कर सकते हैं अब हमें इन फोर फंदों में ओर इन फोर फंदों में हमें ट्विस्ट करना है तो देखी किस तरीके से अब हम twist करेंगे, आप जैसे कि हमें देखे इसे हम 1, 2, 3, 4, four पंदे ऐसे बैक साइड ले लेंगे आप इस तरीके से भी twist कर सकते हैं, तीसरी सलाई लगा करके आप इसमें four पंदे आप ले लिजे फिर ये four पंदे आप बूलेजिए स्कुल देखें, हो फोर फंदे हमने यह स्कूर लिया है, अब देखें हमने यहां फोर फंदें आपने country अक्नातोद चर्छक करतें tas देखिए आपको जिस तरीके से आसान लगे, दोनों तरीके से आप कर सकते हैं, तो देखिए ये हमने बुन दिया, अब इसके बाद धागा आगे लाएंगे, 8 फंदा उल्टा, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, धागा पीछे, 1 साइट का ये टेश्टिक, तो ये 5 तरो कम्प्लीट हो गया फ्रेंट्स, ये 6 रो है, बाइक साइट, 1 फंदा स्लिप करके, पूरी शलाई को हमें उल्टा-उल्टा बुनना देखिए, इस तरीके से, उल्टा-उल्टा बुने गया, तो ये 6 रो को कम्प्लीट कर लेते हैं, तो फ्रेंट्स देखिए, 1 से लेके 6 रो में हमने इस तरीक आप अप्लाई कर सकते हैं और अगर आप चाहें तो कई डिजाइन बना सकते हैं आप इसमें आप चाहें तो यह जो हमने गांट वाले फंदे आठ फंदे बुने आप पांच फंदे बुन सकते हैं तो आप जैसे चाहें वाइसे बना सकते हैं तो फ्रेंट बहुत ही इसली बन प्रूए बादाट सैंग, आज दूसके बादारी नहीं अनला है, एपले रिक एपला नहीं से, जान ही एपला है, जान हीं एकुरिया जान हुआत।